हेलो बच्चों तो कैसे हैं आप सभी लोग मैं आशा करता हूं कि आप इस कोरोना पेंडेमिक में अच्छे से अपने बोर्ड की तयारी कर रहे होंगे तो आज का विशय है हिंदी वक्षीट नमबर 42 9 ऑक्टूबर तो यह जो वक्षीट है वो हिंदी की है वक्षीट नमबर 42 जो की 9 ऑक्टूबर की है और इसमें हम एक महत्यपूर्ण विशय के ऊपर चर्चा करने जा रहे हैं तो आप इस वीडियो को प्लीज बिना स्किप की एंड तक देखना क्योंकि यह इस विशय से आपके बोर्ड परिक्षाओं में कोश्यंस आते हैं और शत्पृतिशत आते इसमें पहली तस्वीर में वेक्टी जा रहा है पहली तस्वीर में व्यखती जा रहा है दूसी तस्वीर के अनुसार वेक्ती रेलगार्णी शारा तो इसमें कि यहाइभ खता है अब कि तिस्टीकों विक्ति से जाया नहीं जा रहा है अब रेल गापडी तो जा ही नहीं सकता यह तो आम जाहे पता जाए जैसे कि आप लोग व्यूठ से किसी फ़ोल घ्रेल कर्म पता चले उसे क्रियका कहते हैं इसमें जूप लेकिन उसका रूप और विशय की प्रदानता अलग-अलग है तो सो किस तरह कार्व विधान मतलब किये कार्व जो भी कार्व होता है जो भी काम उसका विशय क्या है करता कर्म भाव इन में से कोई एक जो भी कोई काम होता है तो उसका जो विशय होता है तो करता होता है तो कर्म होता है तो भाव होता है इन में से तीन में से कई KREA के जिस रूप से है पता चलता है कि किसकी प्रतानता है उसे बहुत्च कहते हैं ऴाच की डैफिनेशन आपको पता चल गया क盡 कि यह लेके बहुत कहते हैं ये इसकी पूरी डैफिनेशन है तो बाद में भी दिखा दूगा कर यही के आधार यह को कर दियंगे हैं करम और वह सकते हैं तो कार्म यालता कर सकते हैं तो आज के थी व्रक्षीट में सिर्फ प्रत्री वाच को भी समझ रहा है यह स्की डेफिनेशन किया है जिस वाकिय में करता की प्रधानता का बोध हो यानि क्रिया के जिस रूप से करता प्रधान हो उसे कत्री वाच्च कहते है तो ऐसे वाच्च जिन में जो करता प्रधान होता है करता प्रधान का मतलब है जिसमें करता हर चीज को करता है जिसमें करता प्रधान होता है देखिए जैसे इसमें एक्जामबल है अक्षत ने खाना खाया तो इसमें करता प्रधान है क्योंकि करता ही पूरे कर्म को कर रहा है तो इसमें करता प्रधान होगा क्योंकि अक्षत ने खाना खाया है तो इसलिए इसमें करता सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो इसमें जो है कत्री वाच्च है तो इसके बारे में और पढ़ लेते हैं कत्री वाच्च में क्रिया सक्रम अकर्मक दोनों होती है कत्री वाच्च में क्रिया सक्रमक दोनों हो सकती है कत्रिवाच में करता विवक्ति से के को का की के में पर अरे के आदी रही होता है तो जो कत्रिवाच है इसमें इन में से कोई विवक्ति नहीं लगती है सिर्फ ने विवक्ति लगती है तो आप जो भी वाक्ति देखेंगे तो उसमें जो करता होगा जैसे जो काम करने वाला है तो उस पर आप यह हमेशे नोटिस करेंगे कि सिर्फ नहीं आता है जैसे राम ने खाना खाया तो इसमें राम क्योंकि कार कर रहा है करता है क्योंकि वह काम कर रहा है तो उसमें सिर्फ नहीं आएगा कुछ भी एक भी संटेंस आपको ऐसा नहीं मिलए राम का खाना किसी ने खाया एसा कुई वाग के इसमें मतलब सेक्टकाकिके में पर जो कि आपको इदर दिख रहे हैं ये सब इन में से एक भी आपको करता के बाद नहीं देखे गा कि कोई भी काम करने वाला व्यक्ति जैसे राम ने खाना खाया तो राम के बाद आपको नहीं मिलेगा बाद में मिल सकता है राम ने चम्मच से खाना खाया लेकिन चम्मच तो काम कौन कर रहा है खाना कौन खा रहा है वह राम खा रहा है तो राम के बाद सिर्फ नहीं आएगा तो इसमें केवल ने व्यक्ति का ही प्रयोग होता है जैसे कि आपको एक उधारण दिया गया है अप्छतने खाना खाया तो फिर वह वक्षिट में कुश्च कोश्चन से हैं नीचे दिए गए सब्द बंडार का प्रयोग कर आप भी कत्री वाच्छे से दस वाक के लिखिए त ओड़ो त्सटॉ पूरे ये दस शब्द हैं तो आपको दस वाक लिखिए से बनाने हैं तो पहले मैं इनके आपको नोस देदेता हूं कि आप आप Nोट बुक में अपनी नोस कैसे बनाने हैं आपको तो क्योंकि व्यक्तितर का बहुत ही आता महत्तव पूल्ड विशह है जि पहले आपको इसको याद करना बहुत यादा जरूरी है और इस विशह से रिलेटेड जो भी एक सजेश्टर वीडियो होगी जिसमें आपको वाक्षी के बारे में पढ़ाया होगा वह उस वीडियो का लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा तो वहां से भी आप के तीन भेद फिर कत्री वाच्ची की परिवाशा फिर कत्री वाच्ची में क्या क्या होता है इसमें क्रिया सकर्मका और अकुमर दोनों होती है कत्री वाच्च में के बाद ने करता विवक्ति का ही प्रयोग होता है करता के साथ ने विवक्ति को छोड़कर कुछ और विवक पस्ट दिये हैं आपको एजटीज यही अपनी नोटबुक में नहीं उतारने हैं तो मैं आपको बता रहा हूं कि आपको क्या क्या लिखना हो को बाद में बताता हूं लेकिन पहले आप इनको पड़ सकते हैं जिससे कि आपको एक आईडिय मिल जाए कि कत्री वाच्चित के कै सेलस अंटेंस रमेज केला खाता है चात्र ऑनलाइन पढ़ाई करते हैं महारशी व्यास ने अठारा पुरान लेके सुन्द सुदा सुन्दर गी दिगा रही है रड़का फल खरीद रहा था भारत मंगल तक पहुंच गया विशाल पेट भरकर खाता है पुलिस ने भीड पर ग क्या है पहला बाजिए ये आपको अपने इसमें अंसर्स चुआ आपको कोउशन दिए है इसके अंसर में लेक़ना है पहला Miram पुस तक पढ़ता है ली दूसरा आपको खाता से बनाना है तो आप निख सकते हैं कुट्ता खाना खाता है तीसरा आपको ने से बनाना है तो आप इससे बना सकते हैं मेरे भाई ने आज का कार संपूर्ण कर लिया या खतम कर लिया चौथा बनाता आधमी तो इसका बना सकते हैं आदमी मकान बनाता है पांचवा है विद्याले तो आप इससे बना सकते हैं विद्याले विद्याले से आप क्या बना सकते हैं जैसे विद्याले बहुत ही सुन्दर होता है ठीक है उसके बाद पिया राम ने पानी पी लिया या कुछ भी नाम डालके प है खेलता कि वीराट कोली क्रिक्ट 건halता है और से रावत कब्डी खेलता है कुछ मैं आसकते हैं बरतन मां बरतन धोती है कि ऐसे गर क्या ब combustible पीशिर जंगल में शिकार करता है मैं शियर सबसे ज्यादा शिकार करता है ऐसे कि और कलाकार कलाकार अच्ची सुद्धर परसंदर कलाकरतियां बनाता है कलाकार अच्छी पेंटिंग्स बनाता है ऐसे आपको दस सेंटेंस बना लेने हैं तो थेंक्यू स्टुडेंट्स मैं आशा करता हूं कि आप सब्सक्राइब को यह वीडियो बहुत यह पसंद आई हो अगर आपको पसंद आई हो तो आप वीड जरूर बताना है कमेंट सेक्षिन में और यहीं बताना है कि आप नेक्स्ट टाइम वीडियो में क्या बहतर चाहते हैं वह भी और क्या अगर कुछ आपको अच्छना लगा हो भी आप बता सकते हैं और अपने बोड की तयारी जरूर करते रहिए बहले ही एक और पेंड में आपके एक्जाम्स के लिए और मैं आपके लिए हिंदी की और वक्षीर सजाता रहूंगा तो उसके लिए हमारे चैनल को सब्स्क्राइब कर लीचे थैंक यू